संसद का मॉनसून सत्र हंगामे के साथ शुरू हुआ, लेकिन संसद में हंगामा क्यों बरपा? थोड़ी सी महँगाई की चर्चा ही तो की है और यही कहा है कि महँगाई बढ़ाना बंद करो और तानाशाही बंद करो, और इतने पर ही राहुल गांधी पर निशाना शुरू। कहा जा रहा है कि ये जो गतिरोध है ये राहुल गांधी की देन है, राहुल गांधी का पैदा किया हुआ है। विपक्ष का काम सवाल उठाना ही तो है और सवाल ही तो उठाया है बढ़ती महँगाई को लेकर, छोटी-छोटी चीजों पर जीएसटी लगाने पर और जनता की परेशानी के अलावा आम आदमी के गड़बड़ाते बजट पर। अब स्मृति ईरानी को तो राहुल मैनिया है, वे फट से प्रतिक्रिया देने आई और कहा कि राहुल गांधी की संसद में ज्यादा से ज्यादा 40% हाजिरी है और सिवाय गतिरोध पैदा करने के कोई योगदान राहुल गांधी का नहीं रहा। वैसे विपक्ष का काम है क्या? अगर सवाल नहीं उठाएगा तो विपक्ष करेगा क्या? सिर्फ पांच रुपए रसोई गैस की कीमत बढ़ी थी, तब यही स्मृति ईरानी थी जो सिलेंडर लेकर सड़क पर धरना देकर बैठ गई थी और पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को चूड़ियां भेजी थी। अब रसोई गैस की कीमत एक हजार के पार हो गई है और एक साथ पचास रुपए बढ़ा दिए गए हैं। कहाँ है वे चूड़ियां और गैस सिलेंडर जिसे लेकर आपने धरना दिया था? तो क्या संसद में जनता की आवाज भी ना उठाई जाए? ओम बिरला कह रहे हैं कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण कोरोना से संक्रमित है और जवाब उनको देना है। जैसे ही वे ठीक होकर आएंगी वे सदन को जवाब देंगी। वैसे कोरोना संक्रमित तो कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्षा सोनिया गांधी भी रही, लेकिन सरकार ने ईडी के समन भेजने में जरा भी मानवीयता नहीं दिखाई। राहुल गांधी की पेशी कम से कम चार बार हो चुकी है। ईडी इस समय सबसे बड़ा तोता है, इसीलिए राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी यशवंत सिन्हा ने कहा कि यदि वे राष्ट्रपति बनते हैं तो इन ईडी जैसी एजेंसियों का दुरुपयोग बंद किया जाएगा। क्या सदन में विरोध करना गतिरोध करने के बराबर है? क्या विपक्ष चुपचाप सारी कार्रवाई देखता रहे? सुषमा स्वराज ने कांग्रेस के संचार मंत्री रहे सुखराम के घोटाले को उजागर करते हुए कहा था कि हम सदन में कोई भजन कीर्तन करने नहीं आए हैं और ना ही हम सन्यासी हैं, हमें राजनीति करनी है और ये हंगामा होगा। साफ है, जो भी विपक्ष में होगा वो जनता की आवाज उठाएगा, चाहे भाजपा हो या फिर कांग्रेस। अभी तो राहुल गांधी के पास विपक्ष के नेता का पद भी नहीं है, क्योंकि कांग्रेस के पास पद देने लायक संख्या ही नहीं है। फिर भी आप गतिरोध का आरोप राहुल गांधी पर ही लगा रहे हो। एक तरफ भाजपा राहुल गांधी को अपरिपक्व नेता बताती है और दूसरी तरफ इतना श्रेय दे रही है। सोचने वाली बात है कि भाजपा अगर खुद करे तो सही, अगर वही चीज विपक्ष करे तो गलत। ANV News के लिए कमलेश भारतीय की ये खास रिपोर्ट।